हेलो फ्रेंड वेलकम टो माई चैनल मस्तान आटो टेक दोस्तों आज हम बात करेंगे सेंसर वाले कंप्रेशर को हटा कर बिना सेंसर वाले जब कंप्रेशर गाड़ी में लगाते हैं इसी का तो हमें उसकी वायरी को किस तरह करना चाहिए यह वीडियो बनाने का मेरा मकसद यह है कि हमारे पास आइटवेंटी इलाइट एक गाड़ी आई जिसमें सेंसर वाला कंप्रेशर हटा कर किसी भाई ने बिना सेंसर वाला कंप्रेशर लगा दिया और उसकी वायरींग को पता नहीं कहां से कैसे करन दिया उसका एसी हमेशा ओन रहता है कंप्रेशर उसका कट ओफ नहीं होता एसी ओन करने पर उसका फैन ओन नहीं होता उस गाड़ी का एसी का पूरा सिस्टम गढ़बढ़ हो गया तो जब वो गाड़ी हमारे पास आई तो मुझे लगा हमें इस पर एक इस पर एक मुझे वीडियो बनानी चाहिए ताकि लोगों का नुकसान होने से बचे और सही तरीके से हम अगर भाई लोग इसे देखकर उसकी वाइरिंग कनेक्शन को सही करते है तो शायद गाड़ी वालों का नुकसान नहीं होगा और को हटा कर उसकी जगह बिना सेंसर वाला कंप्रेशर लगाते हैं कुछ भाई तो उसकी वाइरिंग को हमें ध्यान देना चाहिए यह सेंसर है एसी कंप्रेशर का इसके कपलर में दो वाइर आती है तो हमें करना सिर्फ यह होता है कि हमें पुराने कंप्रेशर से इस सेंसर को निकालना है और इस सेंसर को हमें किसी टेप से या टाइब एल्ट से किसी चीज से बांध देना है वाइरिंग के साथ जब हम सेंसर वाला कंप्रेशर हटा कर बिना सेंसर वाला कंप्रेशर लगाते हैं गाड़ी में 507 इस टाइब के से यूनिवर्सल कंप्रेशर लगा देते हैं तो हमें उसकी वाइरिंग को इस तरीके से करना चाहिए इस सेंसर को हमें पुराने कंप्रेशर से निकालना चाहिए और इस sensor को हमें tape लगा कर या tie belt लगा कर किसी चीज से बांध देना चाहिए और इसका coupler हमें इसमें लगा देना चाहिए और इसके coupler में जो दो wire आती हैं दोनों wire को बीच में से छील लेना चाहिए और एक अलग से हमें इसमें रिले लगानी चाहिए यह रिले है 4-pin रिले जब हम इसके कपलर में से दोनों वायर को छील लेंगे तो एक वायर को हम लगाएंगे रिले के 85 नमबर में और एक वायर को लगाएंगे 86 में इसमें कपलर लगा रहने देंगे बीच में से वायर को छीलेंगे 85 को लगादेंगे एक वायर में और 86 को लगादेंगे एक वायर में 30 नमबर को देंगे हम डारेक्ट करंट 12 वोल्ट और 87 को देंगे हम जो कंप्रेशर हमने लगाया है गाड़ी में बिना sensor वाला उसकी magnet coil को इस तरीके से हमारा wiring system ओके रहेगा जब हम AC on करेंगे तो हमारा AC normal तरीके से cut off करेगा और AC on करने पर हमारा radiator का fan भी on होगा अगर आप ये sensor नहीं लगाते हैं और अलग से relay वगरे लगा कर current देते हैं compressor को तो ना तो हमारा radiator का fan on होगा AC on करने पर और ना हमारा compressor auto cut होगा जिससे AC सही तरीके से काम करी नहीं पाएगा गाड़ी में तो उम्मीद है ये छोटी सी वीडियो बहुत से भाईयों के लिए बहुत काम किसाबित होगी और जिन लोगों को नहीं पता वो गाड़ी में नुकसान करने से बचेंगे एक बार फिर बता देता हूँ कि ये sensor हमें पुराने compressor से निकाल लेना है इसके coupler को हमें उसमें लगा देना है और इसको किसी tape से या tie belt से हमें compressor के पास ही लगा देना है और इसके compressor की इस sensor के coupler में जो दो wire है उनको छील लेना है एक wire में लगानी है हमें अपनी relay की 85 नंबर की pin wire और एक wire में लगानी है 86 number की pin wire 30 number में देना है direct battery 12 volt और 87 को दे देना है हमें जो compression हमने लगाया है उसकी magnet coil को इस तरीके से हमारा AC automatic तरीके से काम करेगा और किसी तरह की कोई problem गाड़ी के AC में नहीं आईगी तो जल्दी मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ थैंक्स पॉर वाचिंग